Hello students, welcome to Maths Magic Academy. आज हमने करना है एक्सरसाइज 8.1 का चैप्टर ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन नंबर टेंथ। जो बाकी इसके सम है वो हम लास्ट वीडियो में कर चुके हैं। अगर किसी ने पहले वो वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ पहले जाके उन वीडियोस को देखिए, उसके बाद ही आपको इस सम की क्लैरिटी आ पाएगी, क्योंकि लास्ट वीडियो में मैंने सारा बेसिक करवाया हुआ है। देखिए अभी क्वेश्चन नंबर टेंथ में हमें क्या गिवन है, in triangle P Q R, ये पी क्यू आर मैंने आपके सामने बनाई, बना ली है। Right angle at Q, Q के ऊपर 90 डिग्री लेने को बोला है। Then P R plus Q R 25 centimetre and P Q given है हमें 5 सेंटीमीटर। ये जो लिखा है ये सारा कुछ हमें गिवन है बुक में, और हमने फाइंड आउट करना है sine P, cos P, tan P. यहाँ पर देखिए पी क्यू की वैल्यू तो 5 है, but P R and Q R की वैल्यू अलग अलग नहीं दी है, दोनों का प्लस करके दिया हुआ है 25, दोनों को प्लस करके 25 दिया है, तो हो सकता है यहाँ पर 12 13 बन जाए, या यहाँ पर 10 15 बन जाए, या 20 एंड 5, कुछ भी बन सकता है। बट अब हम अपनी तरफ से कोई भी पेयर नहीं बना लेंगे कि सम करके 25 आ जाए। सो इसके लिए मैं क्या करती हूँ, मैं यहाँ पर आर क्यू या आर पी किसी भी एक को एक्स लेट कर लेती हूँ। मैंने यहाँ पर आर क्यू को कितना लेट कर लिया, एक्स। तो इसको इस पुट करते हैं, P R plus Q R, Q R की जगह पर मैंने क्या लगा दिया, एक्स। ये मेरे पास बन गया, पी आर की वैल्यू आ गई 25 माइनस एक्स। सो ये वैल्यू मेरे पास अभी एक्स है, ये वाली वैल्यू मेरे पास कितनी है, 25 माइनस एक्स। अभी क्या करते हैं, जब भी राइट एंगल ट्राइंगल हो तो हमारे माइंड में बस एक ही चीज़ आती है, दैट इज पाइथागोरस थ्योरम। अभी मैं इसके ऊपर पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई कर रही हूँ, that is hypotenuse square equals to perpendicular square plus base square. सबसे पहले पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई कर रहे हैं in right triangle P Q R. Pythagoras theorem मैं लगा रही हूँ, P R square R Q square then P Q square. P R square है 25 minus x square, R Q x square, P Q है 5 स्क्वायर। ये वैल्यूज पुट कर दी है मैंने। अभी यहाँ पर देखिए 25 माइनस एक्स, ये मेरे सामने एक आइडेंटिटी बन रही है। कौन सी आइडेंटिटी बन रही है, ये A minus B whole square. इसकी सॉल्विंग क्या होती है A minus B whole square की, ये बना यहाँ पर A square plus B square minus two A B.
इसका फॉर्मूला खोल दिया है मैंने यहाँ पर, देन पीछे x square plus twenty five ऐसे ही रह जाएगा। देखिए एक्स स्क्वायर इधर भी प्लस का है, इधर भी प्लस का है, बीच में इक्वल टू हो तो सेम सिंबल आपस में कट हो जाते हैं। कि अगर एक्स स्क्वायर को मैं इधर भी लेके आती तो उसने माइनस का होना था, फिर भी x square minus x square that is zero ही बनना था। सॉल्विंग करके बन गया यहाँ पर six twenty five, then fifty x equals to twenty five. भी देखिए बहुत स्टूडेंट यहाँ पर मिस्टेक कर देते हैं, वो सिक्स ट्वेंटी फाइव से फिफ्टी माइनस कर देते हैं, बट नहीं, ये एक्स का इसके साथ देखो एक्स नहीं लगी है, इसके साथ लगी है, तो ये अलग अलग फैमिली से है, हाँ इनका आपस में कोई रिलेशन नहीं होता। इसका एक मेंबर देखिए सिक्स ट्वेंटी फाइव का यहाँ पर है, सो हमें इसको इसके पास लेके जाना होगा और इसका इसके साथ कोई रिलेशन नहीं है, इसको हम हमें इसके घर भेजना होगा। रूल के हिसाब से हम भेजेंगे। ट्वेंटी फाइव पहले मैंने इधर लेके आना है, इधर ट्वेंटी फाइव प्लस का है, इस साइड जाके हो जाएगा माइनस का, देन यहाँ पर माइनस फिफ्टी एक्स है, उधर जाके होगा प्लस का फिफ्टी एक्स, देन माइनस कीजिए six hundred equals to fifty x, then fifty rule देखिए क्या बोल रहा है, एक्स के साथ फिफ्टी कौन सा रिलेशन है इसका, मल्टीप्लाई का, मल्टीप्लाई है इस साइड तो दूसरी साइड जाके क्या हो जाएगा डिवाइड, देन फाइव जीरो के साथ जीरो कैंसिल, देन फाइव के टेबल में कटिंग कर लीजिए, एक्स की वैल्यू मेरे पास कितनी आ गई यहाँ पर ट्वेल्व। अभी हमने देखिए यहाँ पर ट्वेल्व है, सो आर क्यू कितना हो गया ट्वेल्व और पी आर कितना हो गया ट्वेंटी फाइव में से एक्स क्या थी हमारे पास ट्वेल्व माइनस कर दी कर दीजिए, हमें दोनों की दोनों वैल्यूज जो है वो पता लग जाएंगी। अभी देखिए मेरे पास आर क्यू है twelve centimetre and P R मेरे पास कितना बना है twenty five minus x, that is twenty five minus twelve that is equals to thirteen centimetre. अभी हम इसको इसकी फिगर में पुट कर देते हैं, वैल्यू यही मेरे पास बनी है ट्वेल्व, इसकी जगह पर एक्स ट्वेंटी फाइव एक्स मेरे पास बन गया है थर्टीन। अभी जो जो हमसे पूछा है उसी उसी की हम वैल्यू बहुत इजीली हम निकालेंगे। अभी एक आपको रूल बताया हुआ मैंने भी, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले सोना चांदी तोले। सबसे पहले बुक में देखिए हमसे क्या पूछा है। सबसे पहले उन्होंने हमसे पूछा हुआ है साइन पी, साइन पी, और देखिए पी है तो यहाँ पर पी सेट होनी चाहिए, अगर यहाँ पर पी नहीं होती तो हमने डायग्राम को इसके अकॉर्डिंगली सेट करना है। साइन पी का फॉर्मूला देखिए क्या बन रहा है हमारे पास, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, और इस क्वेश्चन में परपेंडिकुलर है मेरे पास आर क्यू और हाइपोटेन्यूज है मेरे पास पी आर या R P. So R Q की वैल्यू है ट्वेल्व एंड पी आर की वैल्यू कितनी है थर्टीन। मेरे पास जो साइन पी है उसकी वैल्यू बन चुकी है। अब मैं निकाल लूंगी कॉस पी की। कोसाइन पी, कोसाइन के पास जाइए, that is base upon hypotenuse. Base है पी क्यू, हाइपोटेन्यूज है P R, that is five upon thirteen.
Then tan P की वैल्यू, tan P की वैल्यू है perpendicular upon base, R Q upon P Q that is twelve upon five. ये तीनों मेरे आंसर हैं वो हो चुके हैं। आ, इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे। नेक्स्ट एक्सरसाइज की वीडियो, आ, बहुत ही जल्द आप तक पहुंच जाएगी। और अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन जो क्वेश्चन करवाएं अगर आपको अच्छे लगे हों तो please like, subscribe and share my channel. Thank you.